तो लेखपाल भर्ती में आवेदन करने के लिए आपको उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की वेबसाइट को ओपन करना है। वेब एड्रेस है U P triple S C dot G O V dot in. इसके बाद आप यहाँ कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आकर क्लिक करेंगे और इस प्रकार जो ऊपर दिया गया है डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, तो इसमें आप देख सकते हैं कि सात जनवरी से अट्ठाईस जनवरी तक आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और फीस को जमा कर सकते हैं। और मॉडिफिकेशन जो होगा वो आप सात जनवरी से लेकर चार फरवरी तक कर पाएंगे। इंस्ट्रक्शंस जो आपको देखने हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं, जो कि यहाँ पर आपको अवेलेबल होगा। तो सैंपल भी आपको दे दिया गया है ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। इस सैंपल के माध्यम से भी आप अपना जो प्रक्रिया है उसको समझ पाएंगे, ठीक है। इसके बाद आइए आप मेन पेज पर, और मेन पेज पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आप देख सकते हैं। एडवर्टाइजमेंट, जो एडवर्टाइजमेंट है उसको भी आप यहाँ पर प्राप्त कर पाएंगे। तो हालांकि ये एडवर्टाइजमेंट आपके पास पहले से ही होगा और इसमें आपको पूरा का पूरा सिलेबस मिल जाएगा। फ़ोटो आपने जो पीटी परीक्षा में अपलोड करी थी वही रहेगी, उसमें आप कोई भी बदलाव नहीं कर पाएंगे। सिलेबस अगर देखना चाहते हैं तो सिलेबस आपको नीचे मिल जाएगा। आवेदन शुल्क इस बार नहीं लिया जा रहा है, जो इंटरनेट से आवेदन करने के लिए जो प्रोसेसिंग फ़ीस है वो आपको यहाँ पर देना है, ठीक है। तो नीचे जो है लेखपाल का पद है, अठारह से चालीस वर्ष उम्र सीमा है और जनरल, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के जो पदों को बांटा गया है उसकी सूचना भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ नीचे जाकर आप जो परीक्षा होने वाली है उसका प्रारूप आप देख सकते हैं। सामान्य हिंदी, गणित, सामान्य ज्ञान, ग्राम्य समाज और विकास, कुल मिला के पच्चीस पच्चीस प्रश्न होंगे हर टॉपिक से। नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, पूरा पाठ्यक्रम भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। अप्लाई पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको बताया जाएगा। अच्छा, नेचर ऑफ the post, यहाँ पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि पोस्ट की प्रकृति क्या है। तो टाइप ऑफ पोस्ट परमानेंट है, पे स्केल होगा बावन सौ से दो बीस हज़ार दो सौ और ग्रेड पे है दो हज़ार रुपये। इसके बाद आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी, यानी कि जो मैंने आपको अभी दिखाया था वही चीज़ यहाँ पर भी बताई गई है। General, S C, S T, O B C, freedom fighter, ex army, P S, skilled player, women और मेन के लिए कितनी सीटें यहाँ पर हैं। कुल सीटें कितनी हैं? आठ हज़ार पचासी हैं।
क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लिक करके। क्वालिफिकेशन क्या होगी? A candidate must have passed intermediate examination from board of high school and intermediate U P or any examination recognised by the government as equivalent thereto. तो इंटरमीडिएट या उसके समकक्ष कोई भी योग्यता अगर आपके पास है तब आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो फिलहाल रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या करना होगा आपको, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए कुछ ज़रूरी जानकारियाँ आपको बताई जा रही हैं, उसको ध्यान से देख लीजिएगा। कृपया ध्यान दें कि आवेदन प्रक्रिया पूर्ण करने के लिए निम्नलिखित विवरण आपके पास होना आवश्यक है। जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उसके बारे में आपके पास सारी चीज़ें होनी चाहिए और document related to preferential qualification for the post. और पेमेंट करने के लिए आपके पास credit card, debit card, net banking या यू पी आई होना चाहिए। पच्चीस रुपये की फ़ीस आपको यहाँ पर मात्र देनी है। ये प्रोसेसिंग फ़ीस है, एग्ज़ाम फ़ीस नहीं है। एग्ज़ाम फ़ीस तो आपको बाद में मिलेगी। और कुछ ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस नीचे दिए गए हैं, अगर आप चाहें तो इसकी पी डी एफ यहाँ पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। पी डी एफ आपको यहाँ पर मिल जाएगी। हालांकि यही जानकारी यहाँ पर भी उपलब्ध करवाई गई है। फिलहाल पी डी एफ में क्या है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। केवल ये अभ्यर्थी जो आयोग द्वारा आयोजित पी ई टी परीक्षा में उपस्थित हुए हैं, जिनके पास स्कोर कार्ड उपलब्ध है, इस मुख्य परीक्षा में भाग लेने के लिए आवेदन हेतु अर्ह रहेंगे। और विज्ञापन में प्रकाशित अनिवार्य योग्यता ये आपके पास होना चाहिए, ठीक है, इसको आप खुद चेक करें। पी ई टी दो हज़ार इक्कीस आवेदन में भरी गई सभी जानकारी यहाँ पर ऑटोमेटिकली प्रदर्शित होंगी। अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन भरते समय अपनी शैक्षिक और अन्य योग्यताओं से संबंधित जानकारी को ही संशोधित कर पाएंगे। पच्चीस रुपये का भुगतान शुल्क आपको देना पड़ेगा और अभ्यर्थी को आवेदन प्रसंस्करण शुल्क के भुगतान के बाद केवल निम्नलिखित क्षेत्रों में संशोधन और सुधार करने की अनुमति होगी। नाम में वर्तनी की गलती, पिता के नाम में वर्तनी की गलती, पत्राचार का पता, अन्य व्यक्तिगत विवरण जैसे कि क्षैतिज आरक्षण की स्थिति वगैरह, जाति श्रेणी भी आप बदल पाएंगे। इसके अलावा आप कुछ और बदलाव नहीं कर पाएंगे। वो पी ई टी में जो आपने चीज़ें रखी थी बिल्कुल वही रहेंगी, थोड़ा बहुत बदलाव आप इन कैटेगरीज में कर पाएंगे। आवेदन में संशोधन यदि कोई आपको करना है तो आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि तक दी जाएगी, यानी कि आप संशोधन जो है कर पाएंगे कब तक, चार फरवरी तक ही आप जो संशोधन कर पाएंगे। और अभ्यर्थियों को प्रारंभिक पात्रता परीक्षा यानी कि पी ई टी दो हज़ार इक्कीस में उनके स्कोर के आधार पर मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। तो शॉर्टलिस्ट कब किया जाएगा? जब आवेदन की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी, ताकि ये पता चल सके कि कितने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, उनमें से जैसे कि ये पता चलेगा ना कि इतने अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है तो सीटों के कितने गुने लोग हैं और कितने लोगों को हमें चुनना है, तो टॉप टू बॉटम सिलेक्शन ले लेंगे और वहीं पर आपकी जो कटआफ होगी, पी ई टी का जो परसेंटाइल होगा उसी से डिसाइड किया जाएगा। तो आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद कटआफ जो है ये डिक्लेयर होगी कि कितने परसेंटाइल तक के लोग इस परीक्षा में बैठ पाएंगे। और जितने लोग परीक्षा में शामिल होंगे सिर्फ उन्हीं लोगों को फीस जमा करनी होगी। उसके बाद उनका जो एडमिट कार्ड है वो आप डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, सारी चीज़ें अब आप समझ गए होंगे। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर चेक करना होगा, फिर I agree पर आप क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके लिए ओपन होगा। तो यहाँ पर आप जो आवेदन है दो तरीके से कर सकते हैं, थ्रू पर्सनल डिटेल्स और थ्रू ओ टी पी। तो पर्सनल डिटेल्स मतलब यहाँ पर आप पी टी का registration number, date of birth, अपना जेंडर और domicile of U P, S R no और कैटेगरी डालकर ये वेरिफिकेशन कोड है इसको डालकर क्लिक here to process पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद जो जानकारी आपने पी टी में दी थी वही जानकारी यहाँ पर ओपन हो जाएगी। कुछ चीज़ों को आप संशोधित कर पाएंगे। पच्चीस रुपये की फीस जमा करके आप पूरे फॉर्म को कंप्लीट कर पाएंगे। और अगर आप चाहें तो ओ टी पी के माध्यम से, मतलब पी टी का रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए, वेरिफिकेशन कोड डालिए, गेट ओ टी पी पर क्लिक करिए, ओ टी पी आएगी यहाँ पर डालिए, फिर आपको क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। और फिर उसी प्रकार से जो पी टी परीक्षा में आपने जानकारी दी थी उसी के आधार पर एक फॉर्म ओपन होगा। थोड़ी चीज़ें आप उसमें यस नो कर सकते हैं, संशोधन कर सकते हैं, नहीं तो बाकी चीज़ें जो पी टी में आपने भरा था बिल्कुल उसी प्रकार से रहेगा। इस प्रकार से आपको ये जो फॉर्म है इसको कंप्लीट कर लेना है। ठीक है, और दोस्तों स्टेप बाय स्टेप अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं फॉर्म को आपको स्टेप बाय स्टेप अंत तक भर कर दे दूंगा, तो ताकि आप समझ पाएँ कि किस प्रकार से आपको पूरा फॉर्म भरना है। छोटी सी जानकारी थी, कई लोगों ने जानना चाहा था कि किस प्रकार से आवेदन होंगे लेखपाल में, तो यही पूरी की पूरी प्रक्रिया है, इसी माध्यम से आप आवेदन कर पाएंगे। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.